महरांगर किला जिसको महरान किले के रूप में भी जाना जाता है ये किला देश के सबसे बड़े किलों में से एक है और 410 फीट उची पहाडी की चोटी पर स्थित है महरांगर किला विशाल दिवारों द्वारा संरक्षित है इस किले का प्रवेश द्वार एक पहाडी के ऊपर है जो बेहत्शाही है किले में साथ द्वार है मिहरांगर किले का इतिहास काफी दिल्चस्प है जो हमें उस समय में वापस ले जाता है जब पंद्रवी शताब्दी के दौरान राठोर शासक राओ जोधा ने 1469 में जोधपूर की स्थापना की थी राजा राम मलके पुत्र राओ जोधा ने शहर को मंदोर से शासित किया लेकिन फिर उसने अपनी राजधानी को जोधपूर स्थानांतरित कर दिया था इसके बाद उन्होंने भावचेरिया पहाडी पर किले की नीव रखी जिसकी दूरी मंदोर से सिर्फ 9 किलो मीटर थी महरान का अर्थ सूर्य है इसलिए राठोरों ने अपने मुख्य देवता सूर्य के नाम से इस किले को महरांगर किले के रूप में नामित किया इस किले के मुख्य निर्मान के बाद जोदपूर के अन्य शासकों मालदेव महराजा, अजीत सिंग महराजा, तकहत सिंग और महराजा हनवन सिंग दुआरा इस किले में अन्य निर्मान किये महरांगर दुर्ग के निर्मान के समय एक व्यक्ति की स्वैचिक बली चाहिए थी जिसके लिए राजाराम मेगवाल ने स्वैचिक बली दी थी 500 साल की अवधी में महरांगर किले और महलों को बनाया गया था किले की वास्तुकला में आप 20 वी शताबदी की वास्तुकला की विशेश्टाओं के साथ 5 वी शताबदी की बुनियादी वास्तुकला शैली को भी देख सकते हैं किले में 68 फीट चोड़ी और 117 फीट लंबी दीवारे हैं मिहरांगर किले में साथ द्वार हैं जिन में से जैपोली सबसे ज्यादा लोग प्रिये हैं किले की वास्तुकला 500 वर्षों की अवधी के विकास से गुजरी है किले के निर्मान के लिए राव जोधा को एक रिशी चीरिया नाची को जबर्दस्ती इस जगह से हटाया था जिसके बाद उस रिशी ने राजा को शाप दिया था कि इस किले को पानी की कमी का सामना करना पड़ेगा लेकिन बाद में राओ जोधा ने उनके लिए एक मंदिर और एक घर बनवा कर उन्हें प्रसंद किया जब आप इस किले को देखने के लिए जाएंगे तो इसके मुख्य द्वार के सामने आपको कुछ लोग लोक नृत्ति करते नजर आएंगे कई हॉलिवोड और बॉलिवोड फिल्मों को किले में शूट किया गया है जिसमें फिल्म दे डाक नाइट राइजिस, दे लान किंग और ठक्स अफ हिंदोस्तान के नाम शामिल है महराजा अजीत सिंग के शासन के समय इस किले की कई इमारतों का निर्मान मुगल डिजाइन में किया गया है इस के लिए में पर्यटकों को आकर्शित कर देने वाले साथ द्वारों के अलावा मोती महल, फूल महल, दौलत खाना, शीश महल और सुरेश खान जैसे कई शांदार शैली में बने कमरे हैं मोती महल का निर्मान राजा सूर सिंग द्वारा बनवाया गया था शीश महल या हॉल अफ मिरोस बेहत आकर्शक है जो अपनी दरपन के टुकडों पर जटल डिजाइन की वजह से पर्यटकों के आकर्शन का मुख्य केंद्र है